माडिविजन के दो दिवसिये छटवे राश्व सम्मेलन कशिभारम इंदौर के महात्मा गांधी मैमोरियल मेडिकल कॉलेज के मैदान पर शिरू हुआ उदघाटन सत्र में मुख्य अतिति के रूप में नैशनल मेडिकल कमीशिन भारत सरकार की अधियक्ष डौक्टर अरुना वी वानिकर उपस्तित रही विशेश अतिति के रूप में देश के जाने माने चिकित सक डौक्टर ऐस सुबया जी उपस्तित रहे साथ यदिश्ठाता महात्मा गांधी मैमोरियल चिकित सामाह विध्याले डौक्टर संजर दिख्षित मेडिविजन के राश्वी सयों जग डौक्टर विरेन सिंग सोलंकी एवं मेडिविजन इंदोर की सिम्रन का और भी उपस्तित रही मैडिकल और डेंटल स्टूटन्स के लिए बड़े स्तर परकारी किया जवार है मैडिविजन के छटे राश्वी समेलन का विश्वय सैंक्रमन चनावतियों और अफसरों में चिकित सा शिक्षा है अपने उधगाटन भाशन में डौक्टर अरूना वी वाणिकर ने भविशिकी चिकित सकों को समवेदना का पाठ पड़ाया भारति भाष्याओं में मैडिकल की शिक्षा के अनुषन सा करती हुई, डॉक्टर वानिकर ने द्विभाष्य एवं बहु भाष्य शिक्षा पदती पर जोड़ दिया अपने व्यक्तिगत एवं सामाजिक अनुभवों को साजह करते हुए डॉक्टर अरोणा ने नैशनल मेडिकल कमीशन द्वारा चिकित्सा शिक्षा के हित्में किये जार है अब भूतपूर निर्णेओं की बारे में जानकारी थी शोद एवं अनुसंधान को पड़ावा देती हुए डॉक्टर वानिकर ने विध्यारतियों एवं शिक्षकों को आर्टिकल शोद पत्र इत्यादी लिखने पड़ने के लिए प्रिरित किया कारिक्रम में कोरुना योध्धा सम्मानित हुए उक्तुद घाटन सत्र में कोरुना काल में चिकित्सिय एवं फार्मा के शेत्र में उतक्रश्ट कारे करने वाले हेल्फ साइन्स शेत्र से जोड़े कुछ विभूतियों का सम्मान किया गया जिनमें सुरेंद सिंग भधारिया, डॉक्टर अनिल खरिया, मयंकराद सिंग भधारिया, डॉक्टर मोहग भंडारी, डॉक्टर नीरत सेंद, इवं डॉक्टर प्रमेनद सिंग ठाकुर के नाम उलेखनिया है यह चट्वे मेडिवीजिन के अधिवेशन में विद्धियार्थियों को प्रोचसाहित करने के लिए है कि आज आप जानते हो कि मेडिकल एजूकेशन सर बढ़ाने की कोशिश हो रही है तो मेडिकल के छात्रा कैसे पढ़ा ही करें अधियार्थियों को विद्धियार्थियों को गाइड करने के लिए यह बहुत अच्छा पहली बात तो सिर्फ हिंदी नहीं बोला मैंने मैंने बाइलिंग्वल बोला है हर एक स्टेट की जो मेंन लैंग्वेज होगी वो और इंग्लिश देखे शुरू में तो विन देर इस सिर्फों कई सब्सक्राइब की जैसे जाए हाँ तो सिर्फ हुआ भी फिरे लागू होगा यह मेंने नहीं कर रहे हैं और यह क्यों कर रहे हैं ₹च व्यवाशाओ में होती है इसका मतलब की सिर्फ इंगलीश में नहीं होती और जो छातरा बेस्ट होते हैं वो जरूरी नही लेकिन उनको इंग्लिश नहीं आती जब वो मेडिकल की पढ़ाई शुरू करते हैं तब पहला साल उनका डिप्रेशन में जाता है यहां तक ही सूसाइड के लिए सोचते हैं क्योंकि उनको इंग्लिश में समझ में नहीं आता तो आगे पढ़ाई कैसे करें और पूरी दुनि जैपनेज, हिब्रू, अरब वो सब अपने अपने भाषा में पढ़ाते हैं तो भारत में एक भाषा नहीं हो सकती क्योंकि हम बहु भाषिया है इसलिए हमने जो शुरू किया है कि एक तो यह जो सेवाबस्तियों में काम करेंगे ना बच्चे जो पाकी के प्रॉब्लम्स तो बच्चों में क्या बहुत एनरजी है उसको सही दिशा देने की जरूरत है उनको अगर सही दिशा मिले इसलिए विलेज आउट्रिच फैमिली अडॉप्शन जब सही दिशा मिलेगी तो उनकी जो सोच की है न दिशा बदल जाएगी योगा मॉड्यूल इससे क्या होगा कि स्वस्थ मन स्वस्थ शरीर रहेगा तो इससे Pen tolerant में आ जाएगा और बाकी का है mentor Menti program जो ने अल्रेडि लागू किया है कि हरे एक के लिए एक मेंटर रहेगा जो सीनियर रहेगा या असिस्टेंट प्रोफेसर रहेगा वो अपने विचार उनसे शेयर करेगा तो इससे रैगिंग के जो प्रॉब्लम्स है वो भी कंट्रोल में आएंगे डिप्रेशन नहीं रहेगा दीरे दीरे होगा एक दीन में होने वाली अबात नहीं है लेकिन काफी कंट्रोल में आ रहा है लुटार पर दो कि अ